नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर आज VIP industry limited का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया। तो बेसिकली कंपनी का काम तो आपको पता ही है, वीआईपी इंडस्ट्री तो, तो लगेज बैगिंग का जो काम करती है कंपनी, बैग बनाती है, उसका काम ये कंपनी करती है। एवरी वन नोज के वीआईपी इसका जो ब्रांड प्रोडक्शन है जो काफ़ी अच्छा है, उसका बैगिंग है, जो बैग्स हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं, अच्छी क्वालिटी के होते हैं। बट कोविड के चलते हुए जिस तरह से टूरिज्म में इफेक्ट पड़ा है तो उसका इफेक्ट आपको वीआईपी इंडस्ट्री के सेल्स पे भी देखने को मिला है। तो हम बात करें इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट। तो चलिए बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात कर रहे हैं वीआईपी इंडस्ट्री लिमिटेड की। तो कंपनी का काम तो मैंने आपको समझा दिया, चलिए समझते हैं इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट कैसा रहा, फिर आगे का trading सेशन कैसे रहना उसके बारे में बात करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज है सोलह मई और सोलह मई दो हज़ार बाईस, अब रात के नौ बज रहे हैं। देखिए इनका जो बोर्ड मीटिंग हुई थी वो तीन बज के पंद्रह मिनट पर हुई थी और ख़त्म हुई थी पाँच बज के तीस मिनट पे, यानी कि साढ़े छः बजे तक पूरी अपडेशन देखने को मिली Nse Bse दोनों पे। तो इसके अंदर किसी भी तरह की कोई डिविडेंड डील देखने को तो मिल नहीं मिल रही कंपनी की तरफ से, और कुछ अनाउंसमेंट भी थे वो देखने को नहीं मिल रही है। तो हम इनकी अर्निंग चेक करते हैं तो इनकी अर्निंग्स है करोड़ के अंदर अंदर। तो मैं आपको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझाता हूँ उसको स्कैनर की साइड पर कैसा इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट। देखिए VIP industries limited तो कंपनी nse bse दोनों पर रजिस्टर्ड है। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है आठ हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ रुपए का। stock पी चल रहा है इसका एक सौ पच्चीस का, stock आर ओ सी इसका चल रहा है ट्वेल्व पॉइंट सेवन परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी छत्तीस रुपये छः पैसे की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका बारह पॉइंट नौ परसेंट का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया जीरो पॉइंट फोर्टी टू परसेंट का। फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। अब देखिए कंपनी क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छे दे रही है। कंपनी के अंदर एक अनाउंस एक अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली हमारे को। जो कर्जा दिन देने के दिन है वो 62 से घट के हो गए 42, तो इसमें भी इंप्रूवमेंट दिखाया है कंपनी ने। हम बात करें इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट की जो आज आया, देखेंगे मार्च 2022। तो इस क्वार्टर में सेल हुई है तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट निकल गया है तैंतीस करोड़ रुपए का। नेट प्रॉफिट इनको बारह करोड़ का है इस क्वार्टर में। अर्निंग पर शेयर हमारा जीरो पॉइंट एटी एट है इस क्वार्टर में। तो इफेक्ट आप समझते हैं क्वार्टर थ्री से कैसा इंप्रूवमेंट रहा, क्या घटोतरी वो समझते हैं। तो दिसंबर 2021 तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है तीन सौ सत्तानवे करोड़, वो घट के हुई है तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा सत्तावन करोड़ से घट के हुआ तैंतीस करोड़ रुपए का। नेट प्रॉफिट हमारा तैंतीस करोड़ से घट के हुआ बारह करोड़ रुपए का। अर्निंग पर शेयर भी हमारा टू पॉइंट सैंतीस से घट के जीरो पॉइंट अट्ठासी हुआ। तो आप देखिए अच्छी खासी घटत देखने को मिली हमें सेल के अंदर भी, ऑपरेशन प्रॉफिट के अंदर, नेट प्रॉफिट के अंदर भी और अर्निंग पर शेयर के अंदर भी हमारे को क्वार्टर क्वार्टर वाइज अच्छी खासी घटत देखने को मिल रही है। तो ये काफ़ी अच्छा घटत देखने को मिली। हमारा देख सकते हैं सेल के अंदर आपको तीन सौ सत्तावन से घट के तीन सौ छप्पन हुई है और नेट प्रॉफिट हमारा तैंतीस से घट के बारह करोड़ हुआ है और अर्निंग पर शेयर भी हमारा टू पॉइंट सैंतीस से घट के जीरो पॉइंट अट्ठासी हुआ है। तो ये अच्छी खासी घटत देखने को मिली है और कल के दिन भी इसके अंदर गिरावट देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो घटत देखने को मिल रही है। अब ये ईयर वाइज कंपेरिजन करते हैं मार्च 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी दो सौ तिरालीस से बढ़ के सीधा तीन सौ छप्पन हुई है। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा तीन करोड़ से बढ़ के तैंतीस करोड़ हुआ है और नेट प्रॉफिट हमारा लास्ट लास्ट ईयर घाटे में कंपनी थी चार करोड़ के बढ़ के पॉजिटिव में बारह करोड़ हुई है। साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर हमारा जीरो पॉइंट सत्ताईस से घट बढ़ के जीरो पॉइंट अट्ठासी हुआ, क्योंकि लास्ट ईयर जीरो पॉइंट माइनस में था, वो बढ़ के पॉजिटिव में जीरो पॉइंट एटी एट हुआ है। तो आप देखेंगे ये रिया तो सेल में और earning per share, net profit, operation profit और साथ ही साथ अर्निंग पर इन सब चीज़ों में बड़ा देखने को मिली है। वही क्वार्टर क्वार्टर वाइज अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, यानी फिफ्टी परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिला हमारे को नेट प्रॉफिट में, अर्निंग पर शेयर के अंदर। वही ईयर ईयर वाइज कंपनी घाटे से मुनाफे में आई है, ये चीज़ समझने वाली है आपको। तो देखिए ये तो कहाँ रहने वाला मिला जुला, बट कल के दिन इसमें गिरावट देखने को मिलेगी क्योंकि क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट खराब देखने को मिल रहा है। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न समझ ले तो थोड़ा सा देखिए, मार्च 2022 इस क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग है पचास पॉइंट उनतालीस, तो लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर होल्डिंग पचास पॉइंट सत्ताईस, तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है इस क्वार्टर में। साथ साथ एफ I की होल्डिंग लास्ट क्वार्टर में फाइव पॉइंट एट्टी फोर थी, वो बढ़ के हुई है एट पॉइंट एट्टी थ्री। साथ साथ डी एस की होल्डिंग तेईस पॉइंट साठ से घट के सीधा इक्कीस पॉइंट छत्तीस हुई है। अब पब्लिक की होल्डिंग उन्नीस पॉइंट बासठ हो चुकी है। तो आप देखिए इसके अंदर प्रमोटर ने और एफ I ने तो अपनी होल्डिंग बढ़ा घटाई है, बढ़ाई है सॉरी, बट डी I ने अपनी होल्डिंग घटाई है। तो देखिए रिजल्ट है मिला जुला, क्योंकि क्वार्टर क्वार्टर में तो अच्छा खासा गिरावट दिखाया रिजल्ट ने, बट ये रिवाई कंपनी घाटे में थी और प्रॉफिट में आई है। तो ये चीज़ हमारे को समझने की है कि कंपनी की परफॉर्मेंस में देखिए सेल में तो ये रिवाई और क्वार्टर क्वार्टर वाई तो घटा देखने को और ये रिवाई बड़ा देखने को मिल रही है, बट फिर भी कंपनी ने कोशिश करी है टचअप करने की, बट कर नहीं पाई है quarter quarter wise achievement, but result तो मिला जुला कहेंगे इसको, थोड़ी बहुत गिरावट तो इसमें देखने को मिलेगी। अब देखिए रिजल्ट से पहले कैसी इसके अंदर परफॉर्मेंस वो देखते हैं। तो रिजल्ट आने से पहले शेयर अपना एक पॉइंट इकहत्तर परसेंट गिरावट लगा के बंद हुआ आज के दिन पे। तो आज ये ओपन होता है पाँच सौ इक्यासी रुपये पैंतीस पैसे पे, हाई मारा इसने पाँच सौ निन्यानवे पाँच पैसे का, लो मारा इसने पाँच सौ तिहत्तर रुपये तीस पैसे का, फिफ्टी टू I S का सात सौ चौहत्तर रुपये साठ पैसे का, फिफ्टी टू लो एस का तीन सौ छत्तीस रुपये दस पैसे का।
पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को पाँच पॉइंट तिरासी परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। ये वन मंथ के अंदर भी ये अट्ठारह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। सिक्स मंथ के अंदर ये एक पॉइंट तीन परसेंट, तीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है और ईयर टू डेट के अंदर इसने हमारे को आठ परसेंट की तेज़ी दिखाई है। अगर एक मंथ पहले भी आपके पोर्टफोलियो में शेयर आपने अपने पोर्टफोलियो में रखा होगा तो अभी तक आपको अट्ठारह परसेंट की गिरावट का सामना करना पड़ रहा होगा। अब देखिए क्या देखने को मिला हमें आपको कि आज के दिन रिजल्ट से पहले इसमें अच्छी खासा यानी कि कैंडल बनी इसके अंदर, तो ये ना तो कैंडल देखिए ना तो ना तो पूरी अपर की साइड गई ना लोअर की साइड गई, मिडल में ख़त्म हो गई है। बट शेयर अपने डाउनफॉल की तरफ ट्रेड कर रहे हैं और कल के दिन ये अपना 150 एमए को क्रॉस करेगा तो इसमें गिरावट तो लाजमी है। अब देखिए यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है मुझे पाँच सौ पाँच सौ पचास रुपये पे एक सपोर्ट है यहाँ पे, ठीक है। अभी तो आपको फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करना है इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर देखिए रिजल्ट है मिला जुला और क्वार्टर क्वार्टर बाई कंपनी ये दिया तो मुनाफे में आई है, बट थोड़ा बहुत इसमें प्रॉफिट बुकिंग लाजमी देखने को मिलेगा। अगर ये नीचे जाता है तो अगर ये आपको नीचे 550 के आसपास मिलता है तो आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, और, और ये ऊपर जाता है तो आपको इसके अंदर जब तक ये 600 का लेवल होल्ड नहीं कर पाता, यानी एक दो trading सेशन है 600 के ऊपर क्लोज नहीं करता, जब तक आप इसमें फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि शेयर ने काफ़ी टाइम से एक अच्छी खासी गिरावट दिखाई है और काफ़ी ऊपर लेवल से शेयर के अंदर अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। और शेयर अभी भी आरएसआई के अंदर ओवरसेल बहुत जोन में जाने को तैयार है और एमएसीडी भी डाउनफॉल की तरफ ट्रेड कर रही है, तो गिरावट के इंडिकेशन तो पूरे हैं। बट अगर आपके पास हो तो होल्ड रखना होल्ड रखिए। बट यहाँ पे अगर साढ़े पाँच सौ तक जाता, नीचे की तरफ जाता तो साढ़े पाँच सौ का लेवल पे फ्रेश बाइंग करेंगे, और ऊपर की तरफ ऊपर की तरफ जाता तो आपको 600 के लेवल पे इस पर फिर से फ्रेश बाइंग करनी है। अगर एक दो दिन 600 के ऊपर ये ट्रेड कर पाता है, बट मेरे हिसाब से ये गिरावट की तरफ इंडिकेट कर रहा है। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.